हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है पारस त्रिपाठी और स्वागत है आपका हमारे youtube चैनल में। आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जिनके shorts के वीडियो viral नहीं हो रहे हैं, साथ के साथ जिनके 1000 सब्सक्राइबर्स अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं उनके youtube चैनल पे, दोनों ही लोगों के लिए ये वीडियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को चार ऐसी सीक्रेट टिप्स बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप अपने हर shorts के वीडियो को viral भी कर सकते हो और साथ ही साथ सिर्फ short video को अपलोड करके अपने youtube चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट कर सकते हो और अपने चैनल को मोनेटाइज भी करवा सकते हो। सो बस आपको करना क्या है, आपको इस वीडियो को शुरू से देखना है, एंड तक देखना है, एक भी सेकंड को स्किप नहीं करना है। सब कुछ बताऊंगा, डिटेल में समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन कॉल पर प्रेस करें, ताकि जब भी हम अपनी नई वीडियो को अपलोड करें सबसे पहला नोटिफिकेशन सिर्फ आप तक पहुंच सके। तो चलिए अब चलते हैं वीडियो की तरफ। टिप नंबर वन, जो सबसे पहला काम आप लोगों को करना है वो है सस्पेंस टाइटल क्रिएट करना। अब ये सस्पेंस टाइटल क्या होता है? देखो, सस्पेंस टाइटल वो होता है जब भी आप अपनी shorts video को बनाते हो, उसको एडिट करते हो, तो आपको जो एडिटिंग के समय कुछ ऐसे टाइटल लिखने, एडिटिंग के समय ही वीडियो के अंदर ही जो सस्पेंस क्रिएट करें, जैसे watch till end, wait for the end, या कुछ ऐसे जोक्स वाला इमोजीज होते हैं उनको यूज़ करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा जब आप shorts video या इंस्टाग्राम पर रील्स वगैरह स्वाइप करते हो तो आप लोगों को ऐसे सस्पेंस टाइटल वहां पर देखने को मिल जाएंगे। सो आपको अपने कॉन्टेंट के अकॉर्डिंग सस्पेंस टाइटल को क्रिएट करना। अब इससे होता क्या है, तो देखो इससे होता ये कि ऑडियंस वहां पर रुकती है कि यार अगर इसने लिखा है तो हो सकता है एंड में कुछ होगा, तो एंड में उनको डेफिनेटली आप देने ही वाले हो। लेकिन आप कंटेंट तो अच्छा बनाते हो, लेकिन ऑडियंस को रोकना सबसे ज़्यादा मैटर करता है। ऑडियंस रिटेंशन अगर आप लोगों का ज़्यादा होगा तो youtube आपके shorts video को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएगा, जिसके लिए आप लोगों को जो फर्स्ट टिप है वो है सस्पेंस टाइटल। आप अपने वीडियो एडिटर में जा करके सस्पेंस टाइटल को क्रिएट कर सकते हो। अब बात करते हैं टिप नंबर टू के बारे में। तो जो टिप नंबर टू है वो है shorts रेशियो। अभी shorts रेशियो क्या होता है, तो देखो जब भी बहुत से लोग shorts को क्रिएट करते हैं तो वो इस बात पर ध्यान नहीं देते कि उनका शॉर्ट किस रेशियो में शूट हो रहा है। Shorts video हमेशा आपकी जो रेशियो में शूट होनी चाहिए वो है नाइन इस टू सिक्सटीन, और बहुत से लोग क्या करते हैं सिक्सटीन इस टू नाइन में शूट कर देते हैं। जैसे नॉर्मल youtube की वीडियो होती है वो वैसे ही शूट करते हैं अपनी short video को, वैसे ही अपने एडिटर पे डाल के उसको एडिट करते हैं और सीधे से डाल देते हैं shorts में। तो भैया ऐसा अगर आप लोग कर रहे हो तो आपके short video viral नहीं हो रहे हैं। तो जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि आप अपनी shorts video को शॉर्ट में भेज ही नहीं रहे हो। अब shorts में भेजने का सबसे बड़ा कारण होता है कि आपको रेशियो को सही से सेलेक्ट करना है। नाइन इस टू सिक्सटीन रेशियो पे ही आपको short video को क्रिएट करना है। अगर आप लोग इस रेशियो में क्रिएट करते हो तो और उसके बाद आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हो तो ऑटोमेटिकली वो वीडियो shorts में चली जाती है, क्योंकि youtube के एल्गोरिदम पे ये फिट है कि अगर कोई भी वीडियो नाइन इस टू सिक्सटीन में आ रही है आपके पास, उसको डायरेक्टली shorts video में सेंड कर देना है। तो आपको रेशियो का ध्यान हमेशा से रखना है। जब भी आप अपने कैमरे से शूट कर रहे हो, एडिटर पे एडिट कर रहे हो, सब जगह आपसे पूछा जाता है ये जो वीडियो जो एडिट करना है आपको किस रेशियो में करना है। बहुत से रेशियो आते हैं, आपको nine is to ratio six nine is to sixteen ratio को सेलेक्ट करना है और उस पर से एडिट करना है। अब बात करते हैं टिप नंबर थ्री के बारे में। जो तो टिप नंबर थ्री है वो है हैशटैग्स। अब हैशटैग्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है shorts video के लिए। आप जब भी shorts video को अपलोड कर रहे हो उस टाइम पर आपको shorts से रिलेटेड हैशटैग्स का यूज जरूर करना है, क्योंकि youtube के एल्गोरिदम समझता है कि जो भी video nine is to sixteen ratio में यानी कि जो short video आया है उसको मुझे पहुंचाना सिर्फ उन लोगों तक है जिनको shorts में हैशटैग्स के थ्रू बताया गया है। यानी कि अगर आप हैशटैग में हैशटैग शॉर्ट, हैशटैग अगर आपका कॉमेडी वीडियो तो हैशटैग कॉमेडी, या हैशटैग आपका डांस वीडियो तो हैशटैग डांस, ऐसे करके अलग अलग अपने कंटेंट के अकॉर्डिंग और कुछ shorts के जो डिफॉल्ट हैशटैग्स होते हैं उनको अगर आप लोग यूज़ करते हो, साथ में हैशटैग ट्रेंडिंग, हैशटैग viral, ऐसे कुछ हैशटैग्स को अगर आप यूज़ करते हो तो डेफिनेटली आपका shorts video youtube बहुत से लोगों तक पहुंचाने वाला है। और आपका टाइटल अच्छा होगा, जो सस्पेंस टाइटल है वो आपने लिखा होगा, कंटेंट आपका अच्छा होगा, तो डेफिनेटली आपके short video पे भी viral, shorts video viral होने वाला है, उस पर भी डेफिनेटली व्यूज आने वाले हैं। तो ये थर्ड टिप का आपको हमेशा ध्यान रखना है, थर्ड टिप को हर short video में अप्लाई करना ही करना है। अब बात करते हैं इस वीडियो के लास्ट टिप की, जो है टिप नंबर फोर। वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टिप है और बहुत से लोग, मैक्सिमम लोग इस टिप को स्किप कर देते हैं। क्यों स्किप कर देते हैं? क्योंकि उनको लगता है कि यार इससे करने से तो कोई फायदा नहीं है, इससे हमारा short video कहाँ ही वायरल होने वाला है। वो जो मिस्टेक है वो है आपको टाइटल नहीं लिखना, डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना और सबसे इंपॉर्टेंट टैग्स को नहीं लगाना। जो लोग ये करते हैं फिर वो कंप्लेन करते हैं कि यार मेरा short video viral नहीं हो रहा, youtube मुझे वायरल नहीं होने देना चाहता है, youtube मेरे short video को सजेस्ट ही नहीं करता, लोगों तक पहुंचाता नहीं है। आपने ना तो टाइटल लिखा, ना डिस्क्रिप्शन लगाया, ना टैग्स लिखा, तो youtube क्यों पहुंचाएगा? youtube को आपको बताना पड़ेगा, आपको टाइटल भी लिखना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन भी लिखना पड़ेगा, साथ के साथ टैग्स भी आपको लगाने पड़ेंगे। youtube एक वीडियो प्लेटफॉर्म है, एल्गोरिदम यही समझता है कि मुझे टैग्स चेक करना है, मुझे हैशटैग्स चेक करना है, अगर नाइन टू सिक्सटीन रेशियो में आया है मुझे टाइटल देखना है, उसके अकॉर्डिंग मुझे लोगों तक पहुंचाना है। तो आपको टैग्स जरूर लगाना है। जैसे आप अपने नॉर्मल youtube वीडियोस के लिए टैग्स लगाते हो, वैसे ही आपको अपने कंटेंट के अकॉर्डिंग टैग्स का तो यूज़ भैया करना ही करना है। अगर आप लोग टाइटल लिखते हो, डिस्क्रिप्शन लिखते हो, टैग्स लिखते हो, तो हंड्रेड परसेंट youtube आपके वीडियो के बहुत इंप्रेशंस देने वाला है। youtube shorts video का इंप्रेशंस इंक्रीज कर देगा और उस पर व्यूज भी आने लग जाएंगे और डेफिनेटली आपका short video viral भी हो जाएगा। बस आपको इन चार टिप्स को फॉलो करना है, इन चार टिप्स पे कंसिस्टेंटली आप लोगों को काम करना है। अगर आप इन चार टिप्स पे काम करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका short video भी वायरल होने वाला है, उस पर व्यूज भी आएंगे और उस शॉर्ट वीडियोस को अपलोड करके ही आप अपने चैनल पे चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम भी कंप्लीट कर सकते हो और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स तो बहुत जल्दी आपके हो ही जाने वाले हैं। बस आपको इन चार टिप्स को ही फॉलो करना है। I hope आप लोगों को टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, साथ ही साथ youtube पे मुझे पहली बार देख रहे हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है भैया फटाफट से जाकर के इंस्टाग्राम पर फॉलो जरूर कर लीजिएगा। यूजर नेम आपके सामने भी पॉप हो रहा है, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है, कहीं से भी जाकर के आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata bye bye and take care.